पूर्नर नवाम मंदूर आयुर्वेद की शास्त्रोक्त ओशदी है जिसका निर्मान शोधित मंदूर और पूर्न सेथ 18 ओशित द्रव्वे के सहयोग से किया गया है आज हम आपको इसके निर्मान विधी गटक द्रव्वे और फाइदों के बारे में विस्तार से बताएंगे दोस्तों इसका उपयोग पलिहा और यकृत की वरिदी और सूजन में इस द्रवा का परमुखता से उपयोग किया जाता है एनेमिया, मंदांगनी और अर्शादी रोगों में भी आईरुवेद की शिकस्ता के अनुसार इसका सिवन करवाया जाता है शरीर में पानी की मात्रा बढ़ने और सूजन और पीले पन में भी पुनर नवा मंदूर का आईरुवेद की चिकस्तक विवार किया जाता है यह बढ़ हुए स्प्लीन और लिवर को ठीक करती है और साथ ही अनेमिया, पीलिया, बवासीर और अर्श जैसे रोगों में प्रयोग की जाती है इस दवा के निर्मान में पुनर नवा मंदूर मुख्य द्रव होती हैं इसी कारणी से पुनर नवा मंदूर का जाता है इसमें पुनर नवा, सफेद, निशोवद, पीपर, सोंट अधिकुल 19 साहरवद की द्रवों का इस्तिमाल किया गया है जैसे इनका नाम इस प्रकार है दोस्तों पुनर नवा, सफेद, निशोवद, पीपर, सोंट, काली मिर्च, वाइवनिंग, देवदारू, चित्र कमल, कूट, दारू हल्दी, हल्दी, आवला, बहेडा, धंती मूल, चव्वय इंद्रव, पीपरा मूल, नागर मुथा और शुद मंदूर चूरण ये 19 चीजिया जिनको मिलाकर पूर्णर रवा मंदूर बनता है दोस्तों इसके बनाने के लिए जो सभी ये 18 चीजिये हैं इन्हों एक एक ग्राम की मात्रा में लेना है और इन सभी का प्रत्म महीन का प्रचान चूरण त्यार करना है अब शुद मंदूर के चूरण को दो हिसे लेकर गाए के गौमुत्र में पकाया जाता है और अच्छी तरह पकाने के बाद जब गोल गारा होने लगे तो बेर की गुठली के अकार की गोली ये वटी बना ली जाती है इस वटी को आपने चाच के साथ सेवन करना है और इसका सेवन एक गोली सुभे शाम, एनीमिया, मंदागनी, अर्श या बवासिर के रोग में चाच के साथ करना चाहिए और यकिरत और पलिहा के विर्दी या सूजन में पुनर नवादि कवात के अनुपांथ में इसका प्रयोग करना चाहिए और अगर पेट में कीडे पड़े हों तो तब भी इसका प्रयोग कर सकते हैं यह दोस्तो जो बहुती उत्तम दवा है और सूजन को दूर करती है रक्त के वरिदी करती है और एनिमे जैसे रोग में भी बहुत फाइदे मन्द है श्रीर के सभी विकार, एकर्त के सभी विकारों में ये फाइदे मन्द है पलिहा की सुजन और विर्दी में वहत फाइदे मन्द है पाचन किर्या को ये बिलकुल ठीक कर देती है अगर पाचन ठीक नहीं है आपका और अगर खांसी लगी होई कफ का शमर भी करती है और कबज को दूर करती है तो ये थे पुनर नवा अदिम मंदूर के फैदी उमीद है आपको ये जानकर ये अच्छी लगी होगी तो अपने दोस्तों मित्रों के साथ इसको शेयर जुरूर कीजिए ताकि वो अभी इसका फाइदा उठा सकें और हमारी चानल को सब्सक्राइब करना मत भूलना आगे भी हम आपके लिए ऐसी ही स्वास्तेवर तक जानकर या लेकर आते रहेंगे तो जुड़े रहे रेमेडिय अपडेट्स के साथ नमस्कार धन्यवाद